हेलो एवरीवन, और ये जो वीडियो है ये है Pharmacy Council of India का नोटिफिकेशन जो कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर को रिलीज़ किया था और मे बी सबको मालूम ही होगा इस नोटिफिकेशन के बारे में, लेकिन इसमें भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही है लोगों को, तो मैंने सोचा एक वीडियो बना के आप लोगों का जो भी क्वेरी है वो रिजॉल्व करने के लिए। तो ये जो नोटिफिकेशन निकाला है PCI ने, that is only for existing institute, कि उन लोगों को जो है एक चांस दे रहा है PCI कि जिन जिन जो जो भी institute थे जिन्होंने 22-23 में अप्लाई किया था और उनको ड्यू टू सम रीज़न उनका जो इंटेक्स था वो रिड्यूस कर दिया गया था। नाउ PCI जो है अब आपको एक चांस दे रहा है कि आप अपने जो रिड्यूस इंटेक्स हैं उनको रिस्टोर करने के लिए आप दोबारा से उनको अप्लाई कर सकते हैं और 22-23 में अगेन जो आपने अप्लाई किया था वही सेम इंटेक आपको दोबारा मिल सकती है। तो ये है वो नोटिफिकेशन जिसमें उन्होंने साफ-साफ चीज़ें लिखी हैं और ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है। तो जितने भी institute हैं एग्जिस्टिंग bpharma dpharma के, वो जाके अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये कुछ हार्ड कॉपी उनको बाय हैंड या ईमेल नहीं करना है, आपको अपनी लॉगिन से लॉगिन करके डैशबोर्ड में ये सारी चीज़ें अटैच करनी है। अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ अटैच नहीं करते हैं तो आप डायरेक्टली जो है जिस भी कैटेगरी में है रिड्यूस में, तो वो आपको सेम एज इट इज़ ही इंटेक्स आपके रहने वाले हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा चांस मिला है और PCI दे रहा है इस टाइम। अदरवाइज़ PCI इतना आ, मतलब इजीली बार बार एक ही प्रोसेस नहीं करता है, पता नहीं क्यों इसी साल इतना सारा प्रोसेस वो करने में लगे हुए हैं। आ, लेकिन जो भी है आप लोगों को एक चांस दिया है तो आपको उसका फ़ायदा उठाना चाहिए। तो चलिए देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या है। फर्स्ट पैरा है, this is in reference to the communication of PCI with regard to the appeal process where the decision of approval for the academic session 22-23 have been communicated through PCI website for the institution to prefer an appeal. जैसे आपको मालूम ही है, कोई भी डिसीजन लेने से पहले ही अपनी जो ईसी में इसको रेकमेंड कराते हैं, तो अगर आपको ईसी का वो पर्टिकुलर डिसीजन चाहिए तो आप मुझे ईमेल कर देना, मैं आपको पीडीएफ दे दूंगी उसका, ठीक है। तो सेकंड है, I am directed to state that 379 EC in its meeting held on 15/10/2022 has decided as under. तो वो ईसी मीटिंग है 379 जिसमें ये डिसीजन लिया गया है। A, wherever admission intake was reduced in 22-23 academic session in P, uh, PCI courses, the previous approved intake during 21-22 academic session the restored for 22-23 academic session also. That means जो आपके 21-22 में थे और जो आपने 22-23 में अप्लाई किए हैं आप उसको दोबारा से रिस्टोर कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी उन्होंने कुछ कंडीशंस रखी हैं, वो अभी हम आगे जाके देख लेते हैं। B, to notify all such institute that an affidavit should be uploaded on institution's dashboard on the portal of Pharmacy Council of India, New Delhi within the month of receipt of this notification without fail. There, uh, there should not be any Change, modification, alteration in the affidavit provided provided with this notification. In case any changes is observed, the same will not be entertained at any cost and the liabilities will rest only with the institute and not PCI. तो that means इन्होंने कुछ प्रोफॉर्मा दिया हुआ है। आपको तीन चीज़ें बेसिकली डैशबोर्ड में डालनी है। पहला है इनका affidavit, एक है appeal application and other one is faculty detail. इन तीनों का प्रोफॉर्मा इन्होंने एनेक्शर्स में दिया हुआ है, वो आगे जाके आप देखेंगे। और सेम एज it is होना चाहिए, कुछ भी चेंज करोगे तो उसके लिए आप ही रिस्पॉन्सिबल हो और ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, ठीक है। वो फिल करना है सेम उसमें और उसको डैशबोर्ड में जाके लॉगिन के थ्रू आपको अटैच करना है। और लास्ट डेट इन्होंने बता ही दिया है, ओनली थर्टी डेज आपको दे रहे हैं। That means अगर ये ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर को है तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर इसका लास्ट डेट होगा। तो मेक श्योर आप उससे पहले पहले इसको फिल कर लें, ठीक है। थर्ड है, in view of the above all institution are hereby directed to submit the prescribed affidavit enclose and annexure A along with their application annexure B and update the faculty data on PCI portal within one month of receipt of this notification. First जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो ये चीज़ें हैं, increase in intake, introduction of new course and other one is restoration of reduced seats, ठीक है। तो ये तीन पैरा इस नोटिफिकेशन में दिया गया है आपको। तो आपने किस चीज़ का ध्यान रखना है, एनेक्सचर ए आपका है affidavit, बी है आपका अपील एप्लीकेशन और थर्ड होगा आपका फैकल्टी डेटा जो कि आपने फिल करना है। और उसमें क्या क्या चीज़ें इन्होंने मांगी उन चीज़ों का भी ध्यान रखना, क्योंकि एनक्लोजर जो आप एनक्लोज करने वाले हो वो स्ट्रिक्टली चेक होने वाले हैं इस बार। तो मेक श्योर जो भी चीज़ आप दे रहे हैं दे रहे हो वो बिल्कुल सही हो और क्या कहते हैं, ये सारी चीज़ें ही इसी फॉर्मेट में होनी चाहिए। इसके अलावा कुछ और फॉर्मेट दोगे तो वो आपके एप्लीकेशन को डायरेक्टली रिजेक्ट कर देंगे। और बाईस तेईस में फिर आपको जो है रिड्यूस्ड इनटेक पर ही एडमिशन जो है अभी जैसे चल ही रहे हैं एडमिशन तो लेने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है PCI, जो कि देता नहीं है और पूरा सेशन ही ख़त्म होने को आया है और ये अभी तक यही प्रोसेस चल रहा है। बट ठीक है, आप इसको जल्दी से फिल कर लो और इसको फिल करते ही उसको अपलोड भी करना है आपने। और जो इसकी फ़ाइल का साइज़ है वो भी आप चेक कर लेना, पूरा इसमें मेंशन है और वन मंथ से पहले पहले कर लेना। और क्योंकि जैसे आपको मालूम है एडमिशन फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को ख़त्म हो जाएंगे, तो उसके बाद तो फिर आप एप्लीकेबल ही नहीं होगे, नेक्स्ट सेशन स्टार्ट हो जाएगा तेईस चौबीस का, तो उससे पहले पहले आपको ये कंप्लीट करना है। तो चलिए फिर अब हम आगे देखते हैं कि क्या है वो एनेक्शर्स वगैरह, जैसे हमने उस पर ध्यान देना है, क्या क्या एनेक्शर में हमसे चीज़ें मांगी गई है वो देख लेते हैं, और क्या अपील एप्लीकेशन में हमें फिल करके देना है, और कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो आप अटैच कर रहे हो किस तरीके से उनको सर्टिफाई करना है या कौन उन्हें सर्टिफाई करेगा, वो चीज़ हम आगे नेक्स्टर्स में देख लेंगे। बाकी ये था तीन पैराग्राफ का इनका नोटिफिकेशन। अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो आप मुझे comment box में लिख देना। हाँ, आपको इनटेक वही मिलेंगे जो आपके लास्ट ईयर थे, ये नहीं कि आप उसको इंक्रीज कर रहे हैं। इंक्रीज इनटेक मीन्स जो आपके थे या आपने बाईस तेईस में मान लो आपके सिक्सटी थे, आपने वन ट्वेंटी के लिए अप्लाई किया तब आप एप्लीकेबल हो गए। लेकिन आप सिक्सटी थे, सिक्सटी के लिए अप्लाई किया लेकिन आपका रिड्यूस हो गया तो वो रेस्टोरेशन वाला केस हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपने इन चीज़ों का ध्यान देना है कि ये तीन चीज़ों के लिए आपको बोल रहे हैं इंक्रीज इनटेक, that means जिन्होंने बाईस तेईस में किया होगा, ठीक है। तो affidavit क्या है, एनेक्सर ए, जैसे ऊपर मैंने बताया सेम एज इट इज़ होना चाहिए, अपने प्रिंसिपल का नेम या हेड ऑफ द institution, ये जो फिल इन द ब्लैंक्स दिया आपको फिल करना है one hundred rupee Indian non judicial stamp paper पर, और इसका कलर्ड कॉपी रखना, साइज़ देख लेना एक बार उनके जो भी नोटिफिकेशन में दिया हुआ है उन्होंने पूरा पूरा कि क्या क्या इसका साइज़ होना चाहिए, उतना ही साइज़ उसमें अटैच होगा। और compliance report submitted by name of the institution with complete address, आपको यहाँ पर अपना कंप्लीट एड्रेस देना है, PCI की करेक्ट आईडी देनी है। ये है इसका सेकंड पेज और डिपार्टमेंटल सेक्रेटरी, ये सब कुछ फिल करके आपको सबमिट करना है। एनेक्सर बी जैसे मैंने बताया था, अपील एप्लीकेशन भी आपने लगानी है। अपील एप्लीकेशन में आपने name of the college, PCI की अपनी आईडी देनी है जो आपको मिलती है, एड्रेस, कॉन्टैक्ट college का, और ये सारी डिटेल्स इसमें आपको फिल करके देना है, ठीक है। और रीज़न लिखना है अपील का कि आप अपील किस चीज़ के लिए कर रहे हैं, लाइक इंक्रीज इनटेक हो गया, रेस्टोरेशन हो गया, इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू कोर्स हो गया, वो आपने यहाँ पर फिल करना है। देख लो जैसे ये है, ठीक है। और जो फैकल्टी डिटेल्स देनी है वो किस तरीके से देनी है, उन चीज़ों का भी आपने यहाँ पर ध्यान देना है। जैसे फैकल्टी डिटेल्स में इन्होंने बोल दिया name of the faculty with Aadhaar card number चाहिए और पैन नंबर, और अगर उनके पास pharmacy रजिस्ट्रेशन नंबर जो उनको मिलता है वो चाहिए, डेट ऑफ अपॉइंटमेंट चाहिए, qualification as per your college, जैसे डी फार्मा है, bpharma है तो अलग अलग रहेगा। टोटल टीचिंग एक्सपीरियंस लिखना है, डेजिग्नेशन लिखना है और उनका पे स्केल लिखना है। और एस्ट्रिक में इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है कि for the appointed new faculties latest relieving order of the new of the institute with PCI ID and joining letter should be enclose. यानी कि अगर आपने कोई नई फैकल्टी दिखाई है PCI में तो जो उनका प्रीवियस का रिकॉर्ड है वो भी आपके पास होना चाहिए और ज्वाइनिंग लेटर अभी के हिसाब से वो भी आपके पास होना चाहिए, तभी उसको फैकल्टी को काउंट किया जाएगा। अदरवाइज अगेन आप फिर से उसी चीज़ में आ जाएंगे कि आ, आपकी फैकल्टी काउंट नहीं होगी। डिक्लेरेशन रिगार्डिंग द फैकल्टी, ये ये चीज़ें आपने ध्यान रखनी है कि principal director dean that he has verified certified. जैसे मैंने पहले बताया कि जो भी आपके कंसर्न प्रिंसिपल डायरेक्टर या एचओडी जो भी हैं वो उसको एक एक पेपर को सर्टिफाई करेंगे जो भी आप अटैच करने वाले हो फैकल्टी के रिगार्डिंग। एक एक पेपर स्टैम्प होना चाहिए और सर्टिफाई होना चाहिए उनके थ्रू कि वो जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हैं वो सभी करेक्ट हैं उनकी नॉलेज में। अगर कुछ भी उसमें आ, मतलब एरर होती है या मिस्टेक होती है या कुछ भी उसमें ऐसा कुछ पाया जाता है कि आपने गलत सबमिट किया है बाय इंटेंशनली, कोई चीज़ आपने सबमिट करी है और वो गलत है एज़ पर लॉ, तो आपके अगेंस्ट प्यूनिटिव एक्शन लिया जाएगा। और ये भी हो सकता है कि college को बंद भी किया जा सकता है अगर कुछ ज़्यादा ही आ, उसमें जैसे मिस्टेक्स मिलती हैं तो, ठीक है। ये है तीन परफॉर्मा, बस तीन चीज़ें आपने याद रखनी है।
Affidavit, appeal and last one is faculty data. Faculty data आपने क्या मेजर पार्ट है फैकल्टी डेटा और affidavit. Affidavit तो कंपलसरी है, उसी के बेसिस पे ये सबको इंक्रीज इनटेक दे रहे हैं, तो उस चीज़ का आपने खास ध्यान रखना है, ठीक है। और एक ये दूसरी इन्फॉर्मेशन देनी है NOC of the state government जो आप हर साल लेते हो, और affiliation of examining authority with intake, जो भी आपको इनटेक है वो यहाँ पर लिखनी है। डेट ऑफ फर्स्ट अप्रूवल या तीन चार पाँच जितने भी हैं सभी अप्रूवल्स की यहाँ पर आपको डिटेल देनी है। कौन सा college आप रन कर रहे हो, छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है वो फिल करके आपको डैशबोर्ड में ये सारा अटैच करना है और इनके साथ जो भी एनक्लोजर्स आप लगाने वाले हैं वो कॉपी सर्टिफाई होनी चाहिए। तो चलिए ये था एक छोटा सा वीडियो PCI का जो भी इन्होंने मांगा है। तीन चीज़ें हमेशा ध्यान रखना, affidavit, appeal, application and other one is faculty detail जो आपको सबमिट करनी है। तो किसी की भी क्वेरी है उससे रिलेटेड वो मुझे ईमेल कर लेना और ध्यान रखना डैशबोर्ड में जब भी आप सबमिट करो affidavit तो ढंग का सबमिट कर देना, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.